Hello everyone, this is me Manoj do English Coach, welcome to Love English और आज के लेस्न में चिवी पोएम की सम्मुरी को डिसकस करेंगे Now let's get started The poem, चिवी पोएम चिवी पोएम की सम्मुरी को डिसकस करेंगे Now let's get started कि यहाने कि हमारे पेरेंट्स जो हमसें बड़े होते हैं वह में बताते हैं कि क्या कि हमारे दूस हैं, क्या चीज हमें करनी है और क्या चीज हमें नहीं करनी है especially they dictate to young children, जो वह हमें बच्चों को बताते हैं, dictate करते हैं एक्तियत का मतलब होता है कि कोई आपको किसी भी चीज को करने के लिए कह रहा है इडल्स कॉंस्टंटली गिवल लिस्ट फिंस्ट्रक्शन्स तो दिश्रन अबाट हाउ तो अबाट हाउ तो इन सो ओन जो ऐडल्स है, जो हमसे बड़े हैं, 18 प्लस जो लोग है वो महीं लगतार हमें इंस्ट्रक्शन्स देती रहते हैं, हमें निर्देश देते हैं कि हमें कैसे बैठना आप हैं, कैसे बात करनी हैं, कैसे खाना है, और भी बहई सारे चीजह हैं उसको हम इस चैप्टर में, इस पोम में डिस्कस करते हैं पोम, however, indicates a passage of time when the young child has grown up and is incapable of taking a decision on his own और जो इस पोम है, यह ऐसे time को ऐसे time को शो कर रहा है जहां पर जो young child है, जो छोटा ही बच्चे हैं, वो बड़े हो चुके हैं पर वो अभी भी incapable है, यानि कि वो धंक से उस चीज़ को नहीं कर पा रहें और वो क्या चीज़ नहीं कर पा रहें, वो decision खुद के फैसले नहीं ले पा रहें और फिर से अब क्योंकि जो young child है, वो बड़े हो चुके हैं और वो decision नहीं ले पा रहें, तो जो same adult, फिर से हमार जो parents है, जो हमसे बड़े हैं, वो फिर हमें गुस्से में, child का मतलब होता है, गुस्से से बोलना तो वो फिर से हमें गुस्सा दिखा रहे हैं, कि अब हम बड़े हो चुके हैं, और हम independently हम खुद पे decision नहीं ले पा रहे हैं, खुद से हम सोच नहीं पा रहे हैं Stanja 1, grown-ups say things like, speak up, don't talk with your mouthful, don't stare, don't point, don't pick your nose चो बड़े लोग हैं, grown-ups वो हमें बोलते हैं, बोलो, अपने मुह में खाना लखे मत बात करो, किसी को घूरो मत, किसी को उंगली मत रिखाओ, अपने नाथ में उंगली मत डालो जो, reference, the above lines have been taken from Michael Rosen's poem chipping, तुस poem का reference किया है, जो यह poem है, इसको लिखा है, Michael Rosen's ने, context, अभी किस context में बात कर रहे हैं, किस तंदर में बात कर रहे हैं, the poet points out to a series of instructions given by the grown-ups, obviously जो हमने इस्टैंजर पढ़ा, हमने डिसकस किया, कि वहाँ प एक series of instructions, है बहुत सर मिर्देश दिये हैं, grown-ups के द्वारा, जो बड़े लोग हम से, explanation, the poem opens with a long list of instructions, जो poem है, उसमें बहुत सारे इपने instructions देखें, निर्देश देखें, in all likelihood, these instructions are being issued by the adults to the young ones, जो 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 सारे instructions थे, यह adults द्वारा यंग लोगों को, जो छोटे हैं, उमन में, उनको दिये जा रहे हैं, उनको कहा जा and so on, are just a few examples, और इस तरह के बहुत सारे examples दिये गए हैं, stanza 2, sit up, say please, less noise, shut the door behind you, don't drag your feet, haven't you got a hanky, take your hands out of it, pop, उठके बैठो, खुछ कहो, शोर मत मचाओ, कम मचाओ, अपने पीछे का दरवधा बंद करो, अपने पैरों को मत घिसो, आपके पास क्या रुमाल नहीं है, हैंकी और अपने हादों को पॉकेट से बहार रखो, context, the poet continues to put an emphasis on how the young children are directed to act in accordance to the instructions issued by the adults, और फिर से यह, जो poem है, जो poet है, वो यह बताया जा रहे हैं कि, जो young children है, उनको, जो adults, जो instructions दे रहे हैं, उनके हिसाब से इंको काम करना चाहिए, explanation, the second stanza of the poem continues with yet another set of instructions, the second stanza में भी हमने देखा कि, बहुत सारे set of instructions दिये गए हैं कि कौन-कौन से काम हमें करने हैं, और कौन से काम नहीं करने हैं, यंग लोगों को, each and every activity of the young child is administered and put under the surveillance of the pronouns, और जो सारी जो हर एक activity है, जो young child को करनी है, वो administered की जाती है, जो आपको monitor कर रहे है, आपको कोई देख र जानी में, और हम किसके निग्रानी में बात कर रहे हैं, आपे grown-ups के निग्रानी में हम बात कर रहे है, standard third, pull your socks up, stand up straight, say thank you, don't interrupt, no one thinks you are funny, take your elbows off the table, can't you make your own mind up about anything, अपने जुराप को उपर करो, सीधे खड़े हो जाओ, और thank you बोलो, don't interrupt, किसको परिशान मत करो, या किसी की बात आप में बादा मत डालो, और कोई भी नहीं सोचता है कि आप funny है, अपने जो कोहनी है, उसे table के उपर से हटाओ, क्या आप अपने आप सोच नहीं सकते हो, क्या, context, the poet showcases how the child is still being reprimanded by the adult, though the child has grown-up, और फिर थर्ड स्रेंजा में हमने देखा, जो young है, वो अप grown-ups बन चुके ह और तब भी उनको reprimand भी किया जा रहे है, reprimand का उनला है, डाटना या फटकारना, तो इसमें भी हम देख रहे हैं कि जो young लोग है, वो adult हो चुके है, grown-up हो चुके है, तब भी उनको डाट बढ़ रही है, explanation, the final couplet of the poem shows that perhaps the young child has grown-up, तो finally हमने देखा, जो final standard third है, उसमें तो young child है, वो बड़े हो चुके हैं, however, the adults around him continue to reprimand him, और तब भी अभी भी जब वो बड़े हो चुके है, तो adults है उनके साथ, वो अभी उनको reprimand करें, डाट रहे हैं, but this time for a different reason, पर इस बार वो कुछ अलग कारण के वाजे से डाट रहे, the child is unable to decide anything for himself, कि कि जो बच्चा है, वो अ पक्के नहीं है, it's quite ironical as the entire childhood of this child was spent blindly following the instructions, और यह बहुत आदा आइरोनिक है, आइरोनिक का मदला है, तोटली opposite है, क्योंकि जो पूरा बच्पन लोग का निकला है, वो instructions पे है निकला है, जो grown-ups ने इनको instructions दिये हैं, वह ही इनोंने follow किये हैं, और इनके बाब बच्चे पे, इनमें कुछ changes नहीं आया है, so this was the poem culture भी, जहाँ आप हमने देखा, कि जो grown-ups है, वो young child को बहुत साले instructions दे रहे हैं, कौन सी ची जो करनी है, और कौन सी ची नहीं करनी है, still जब वो grown-up होते हैं, जब चाइल जो बड़े हो जा रहे हैं, तब भी उनको reprimand किया जाया है, उनक to first lesson everyone, thank you for attending this session, do share and subscribe to this channel for more lessons like this, check out other video lessons by clicking on the video